दोस्तों, अगर आपके पार्टनर भी आपको हद से ज़्यादा ignore कर रहा है तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। आज मैं आपको तीन ऐसे काम के बारे में बताऊंगी जो अगर आप सही से सुन लिए, समझ लिए और फिर इसको अपने लाइफ में अप्लाई किए तो वही पार्टनर आपके पास आके प्यार के लिए भीख मांगेगा। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है सबके लिए, चाहे आप लड़का हो लड़की हो, सबके लिए समान कारगर वीडियो है। पूरा वॉच कर लीजिए, इसमें आपका ही फ़ायदा है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल में न्यू हो तो आप भी सब्सक्राइब कर लो ताकि इसी टाइप का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप रीज़न समझ लो कि कोई आपको हद से ज़्यादा ignore क्यों कर सकता है। तो सबसे पहला जो रीज़न है यही है दोस्तों, आप उनको बहुत ज़्यादा मौका दिए हो, ignore करने का बहुत ही ज़्यादा मौका दिए हो, और सिर्फ मौका नहीं, मौके पे मौका देते गए हो। क्योंकि कोई अगर एक बार आपको ignore कर दे और आप उसका प्रोटेस्ट कर दो तो उसका दोबारा हिम्मत नहीं होता कि वो आपको ignore करे। और वो हद से ज़्यादा ignore कर रहा है मतलब आप उसको सर पे बिठा के रखे हो तभी उसको इतना ज़्यादा मौका मिला है, ठीक है। तो सबसे पहला तो आपका ही गलती है कि आप उसको बहुत ज़्यादा मौका दे दिए हो। और आप मौका क्यों दिए हो? इस चक्कर में दिए हो कि वो सुधर जाएगा, मैं जितना उसको मौका देता रहूँगा तो वो सुधर जाएगी, ये सोच के ही आप उसको मौका देते गए। लेकिन दोस्तों एक चीज़ आप समझ लो, मौका देने से कोई नहीं सुधरता है, मौका छीनने से वो सुधरेगा। तो सबसे पहला काम यही है दोस्तों, उससे मौका छीन लो। उसको कोई ऐसा सिंगल मौका भी ना दो कि वो आपको ignore कर पाए। मान लो आप उसको फ़ोन किए हो, वो नहीं उठाया तो वो आपको ignore किया, ठीक है। तो मौका किसने दिया? आप उसको कॉल किए तभी तो उसको ये मौका मिला ना फ़ोन ना उठाने का। या फिर मान लो आप मैसेज करते हो, वो दो घंटे बाद देखते हैं तो वो आपको ignore कर रहा है, लेकिन आप देखो मौका किसने दिया, आप उसको मैसेज किए तभी तो उसको मौका मिला कि वो दो घंटे बाद देखे या फिर देख के भी रिजेक्ट कर दे, आंसर ना दे। तो आप इधर से मौका देते हो तभी उसको मौका मिलता है, उसको आसमान से मौका नहीं मिलता है आपको ignore करने का। तो आपको सबसे पहला जो काम है मौका छीनना पड़ेगा। ऐसा कोई मौका नहीं देना है जिससे कि वो आपको ignore कर पाए। अब दूसरे पॉइंट में आ जाते हैं। एक कहावत तो आपने सुने ही होंगे, ईटा के बदले पत्थर, और वो कहावत आपको अभी अपने लाइफ में इस्तेमाल करना है। वो अगर आपका एक कॉल नहीं उठाता है तो आप कम से कम उसके दस कॉल के बाद कॉल उठाओ जाके। वो अगर आपका मैसेज का आंसर दो घंटे बाद देते हैं तो आप कम से कम चार घंटे बाद उसके मैसेज का आंसर दो। जैसा वो करते हैं ना, उससे डबल आप ignore करो। अपने अंदर जोश लाओ, अपने अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट लाओ। आप उसके पीछे पड़े रहने के लिए ज़िंदा नहीं हो। तीन नंबर पॉइंट यही है दोस्तों, हर एक इंसान के लाइफ का एक पर्पस होता है। भगवान ने जो आपको इतना बड़ा दिमाग दिया है, जो सर दिया है, वो बालों में रंग करने के लिए नहीं दिया है। क्या बालों में रंग करो और ये जो शरीर दिया वो बस लड़कियों के पीछे भगाते रहो या फिर लड़कों के पीछे भागते रहो। इसलिए भगवान ने आपको बॉडी या इतना अच्छा ब्रेन नहीं दिया है। इसका कोई लक्ष्य है। अपने जीवन का लक्ष्य जो है ना, उसको आपको ढूंढ के निकालना है। उसके ऊपर आपको फोकस देना है कि मेरा जीवन का पर्पस क्या है, मेरे जीवन का लक्ष्य क्या है? क्या मैं हमेशा दूसरों के पीछे भागने के लिए ही जन्म लिया हूँ? क्या मेरे माँ बाप ने मुझे इतना बड़ा किया है कि हम दूसरों के पीछे ही भागते रहे, ऐसे हम अपना ज़िंदगी बिता दे? इसलिए नहीं ना। हमारे अंदर पोटेंशियल है, हर एक इंसान के अंदर पोटेंशियल है। उसे अपने पावर को पहचानना होगा, उसे अपने जीवन के लक्ष्य को देखना होगा, तभी वो सफल बनेंगे। और जब आप सफल बनोगे ना, तब वही पार्टनर जो अभी नाटक कर रहा है ना ये ignore का, वो पलके बिछाए बैठे रहेंगे आपके लिए, आपके समय लेने के लिए। वो कॉल पे कॉल करेंगे ताकि आप उसको थोड़ा सा समय दे दो। वो मैसेज पे मैसेज करके बैठे रहेंगे पलके बिछा के कि कब आप उसका आंसर दे दो। लेकिन आप लोगों को तो ये असंभव काम लगता है ना। आपको लगता है कि आपका जो पार्टनर है वो एकदम से भगवान है, आसमान से उतरी हुई पड़ी है, या फिर वो फरिश्ता है, कहीं का शहंशाह है, और आप उसके पीछे हाथ धो के पड़ जाते हो। और ऐसा अगर आप करते रहोगे ना तो आप लिख के ले लो, चाहे आपके अंदर कितनी भी अच्छी क्वालिटीज़ हो, चाहे आप कितना भी सुंदर क्यों ना हो, चाहे आप कितना भी गुणी हो, कितना भी ज्ञानी हो, कितना भी टैलेंटेड हो, पार्टनर आपको घास तक नहीं डालेंगे। क्योंकि आप जो काम कर रहे हो ना, आपके काम से आप दिखा रहे हो कि मैं तो नालायक हूँ, मैं तो बेवकूफ़ हूँ, मेरे लाइफ का पर्पस ही है तुम्हारे पीछे भागना, तुम्हारा सेवा करना, तुम्हारे पीछे भाग भाग के मेरा ज़िंदगी गुजारने के लिए ही भगवान मुझे इस धरती पे भेजे हैं और मेरे मम्मी पापा मुझे इसी काम के लिए बड़े किए हैं कि मैं तुम्हारे चरण धो के पानी पीऊँ, मैं तुम्हारे पीछे ही पड़ा रहूँ। यही चीज़ आप दिखाते रहते हो और इस वजह से ही पार्टनर को मौका मिलता है कि वो आपको ignore करे। और ignore तो छोड़ो, हद से ज़्यादा ignore मतलब आप कितना उसके सामने गिरे हुए हो, कभी आप सोचते हो? आप रोते रहते हो कि पार्टनर मुझे भाव नहीं देते हैं। आप खुद गिराए हो, खुद इस पोजीशन में लाए हो खुद को। कोई सड़क चलते इंसान आपको ignore नहीं कर सकता, कोई सड़क चलते इंसान आपके साथ बुरा बर्ताव नहीं कर सकता, क्योंकि आप उसको मौका ही नहीं दोगे। तो आप अपने पार्टनर को इतना ज़्यादा सर पे चढ़ाए हो, इतना ज़्यादा मौका दिए हो, बार बार कॉल करते रहते हो। आप कॉल करते हो उठाते नहीं, तो आप तीन बार करते हो, चार बार करते हो, पाँच बार करते हो, क्यों? अगर वो आपके बिना रह सकता है तो आप उसके बिना क्यों नहीं रह सकते? अगर उसे आपकी ज़रूरत नहीं है तो आपको उसकी ज़रूरत क्यों है? वो आपकी ऑक्सीजन है, वो आपकी खाना है, क्या वो आपकी पानी है? उसके बिना आप मर जाओगे? क्यों इस भ्रम में फंसे हो कि वही मेरी लाइफ है, वही मेरी दुनिया है? वो आए हुए दो या तीन साल ही हुए हैं, क्या उसके पहले आपके जीवन नहीं था? क्या आप आनंद नहीं किए थे? आप खुशी से, आप सुख से नहीं जीते थे? क्या पार्टनर ही आपका सब कुछ है? चीज़ों को समझो, जो जैसा है उसको वैसा समझो। आप बहुत अधिक मोल दे दिए हो अपने पार्टनर को, बहुत अधिक आप उसको वैल्यू दे दिए हो जितना वैल्यू उसका है भी नहीं। तो एक्चुअल वैल्यू को समझो और अपनी भी वैल्यू को समझो, अपने आप को रियलाइज़ करो। जो पॉइंट मैं बताई इसको फॉलो करो, अप्लाई करो अपने जीवन में। देखो कैसे वही पार्टनर आपके पैर पकड़ कर ना भीख मांगते हैं प्यार की और आपके लिए बैठे रहते हैं टाइम के लिए। ठीक है, ज़रूर इसको आप अप्लाई करना।